हाय एवरीवन, तो आज हम Sliding Window Mechanism के Playlist का क्वेश्चन नंबर 4 करने जा रहे हैं। ये क्वेश्चन आपको गीक्स फॉर गीक्स में मिल जाएगा और इस क्वेश्चन का नाम है first negative integer in every window of size k। ठीक है, ये Amazon में और MentorGraphics में पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। ठीक है, तो इनपुट और आउटपुट देख के समझते हैं क्वेश्चन है क्या। आपको इनपुट में एक अरे दिया रहेगा, ठीक है, जो आपको यहाँ दिख रहा है, एक आपको अरे दिया रहेगा और आपको एक विंडो साइज़ दिया रहेगा। विंडो का साइज़ यहाँ पर k is equal to 2 है, ठीक है, k is the window size. तो ये बोल रहा है कि हर एक विंडो साइज़ में, हर एक विंडो साइज़ में, जैसे मान लो विंडो का साइज़ 2 है ना यहाँ पर, तो हर एक 2 के विंडो के साइज़ में एक तो विंडो ये हो गया, दूसरा 2 साइज़ का विंडो ये हो गया, है ना, तीसरा 2 साइज़ का विंडो ये हो गया, ठीक है, और दूसरा कलर चुन लेते हैं, ये चुन लेते हैं, उसके बाद चौथा ये हो गया, ठीक है। तो देख रहे हो कितने विंडो मिले हमें, 1 2 3 4 विंडो मिल गए। तो हर 2 साइज़ के विंडो में ना सबसे पहला नेगेटिव जो नंबर होगा वो आपको बताना है। तो पहले रेड वाले विंडो साइज़ को देखते हैं। रेड वाला जो 2 साइज़ का विंडो है उसमें सबसे पहला नेगेटिव नंबर कौन सा है, माइनस एट, ठीक है। अब जो ग्रीन वाला है उस, उस विंडो का ध्यान से देखते हैं। देखो ग्रीन वाला कौन सा है, है ना, ग्रीन वाला यहाँ पर ये है, ये आपका ग्रीन वाला है, देख रहे हो। इसमें सबसे पहला नेगेटिव नंबर कौन सा है, कोई भी नहीं है, तो इसका आंसर होगा 0, ठीक है। इसको कर देते हैं रेड से ताकि समझ में आ जाए, ठीक है। उसके बाद है ब्लू वाला, है ना, ब्लू वाला जो विंडो है ये आपका ब्लू वाला विंडो है, इसमें सबसे पहला नेगेटिव नंबर कौन सा है, माइनस सिक्स, ठीक है, तो होगा माइनस सिक्स। उसके बाद है आपका, अ, विंडो कौन सा है, 2 साइज़ का ये है, इसमें सबसे पहला नंबर कौन सा जो नेगेटिव है वो है माइनस सिक्स, ठीक है। तो यही आपका आउटपुट होगा, minus eight zero minus six minus six, ये है ना आउटपुट आपका। तो क्वेश्चन तो बहुत ईजिली समझ में आ गया होगा, ठीक है, और आपको आन-, आपको सोल्यूशन भी दिमाग में आ चुका होगा, ठीक है। देखो सोल्यूशन देखते हैं कि सबसे पहला सोल्यूशन हमारे मन में क्या आता है। सबसे पहला सोल्यूशन तो ये आता है कि आप यहाँ पर खड़े हो, ठीक है, 2 साइज़ का विंडो चाहिए ना, तो 2 साइज़ के विंडो तक आप ट्रैवर्स कर लोगे, है ना, ट्रैवर्स कर लिया, सबसे पहला नेगेटिव नंबर जो था उसको लिख लिया, ठीक है। फिर आप आए यहाँ पर, उसके बाद आप आए यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर आ गए, ठीक है। और आपको कौन सा मिला विंडो, अब आप फिर से 2 साइज़ के ट्रैवल, ट्रैवर्स करोगे आई से, 2 साइज़ का विंडो ये मिल गया आपको, ट्रैवर्स किया, कोई भी नेगेटिव नंबर मिला नहीं मिला तो 0 लिख दिया, चलो ठीक है।
इसके बाद आपका आई आ गया यहाँ पर, ठीक है। फिर से दो साइज़ के विंडो के लिए आपने ट्रेवर्स किया, ठीक है, और आपको सबसे पहला नेगेटिव नंबर माइनस सिक्स मिला, ठीक है। सिमिलरली आप फिर यहाँ पर आओगे, फिर दो साइज़ के विंडो के लिए ट्रैवर्स करोगे, सबसे पहला नंबर माइनस सिक्स मिलेगा, ठीक है, माइनस सिक्स, तो आपको आंसर आ गया। यहाँ पर आओगे तो कोई फ़ायदा नहीं है, इसके बाहर दो साइज़ का विंडो नहीं है, है ना। तो ये तो समझ में आ गया। लेकिन आप एक चीज़ देख रहे हो, आप एक गलत, आप मतलब ये ब्रूट फोर्स अप्रोच है ना, आप हर एक विंडो में जा रहे हो, इस मान लेते हैं इस अरे का लेंथ एन है, ठीक है, आप हर एक पोजीशन पे जा रहे हो, ठीक है, इधर जा रहे हो, इधर जा रहे हो, इधर जा रहे हो, फिर के ट्रैवर्स भी कर रहे हो, है ना, आप के ट्रैवर्स भी कर रहे हो और हर एक पोजीशन पे के ट्रैवर्स कर रहे हो, तो एन के बोल सकते हैं वर्स्ट केस टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, ठीक है। हर पोजीशन पे जाके आप बार बार के न के ट्रैवर्स कर रहे हो, के विंडो जो है उतने लेंथ को ट्रैवर्स कर रहे हो, ठीक है। तो यार देखो, मैंने बहुत पहले बताया था कि जब भी क्वेश्चन में सब स्ट्रिंग या सब अरे जैसा कुछ पूछा हो और उसमें एक विंडो की बात कर रहा हो वो, ठीक है, फिक्स साइज विंडो की बात कर रहा हो, ठीक है, तो यार विंड तो Sliding Window दिमाग में आना चाहिए आपके, ठीक है। और आज जो मैं आपको Sliding Window करने का एक तरीका बताऊंगा ना, वो बहुत पॉपुलर है और वो एक बहुत कॉमन सा फॉर्मेट है जो कि बहुत सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर देता है, ठीक है। और उसी फॉर्मेट से इसके बाद भी एक दो क्वेश्चन और बनाएंगे, ठीक है, और भी आगे वीडियोस आएंगे जो सेम कंसेप्ट से बन जाएगा, आपको कंसेप्ट समझने की देरी है बस, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं कि कैसे सॉल्व होता है उस न्यू कंसेप्ट से, ठीक है। वो भी Sliding Window का ही कंसेप्ट है, बस हम एक अलग डेटा स्ट्रक्चर यूज़ करते हैं उसको अचीव करने के लिए, और ये टेक्निक यूज़ आएगा और भी बहुत सारे क्वेश्चन में, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। हमेशा की तरह हम दो वेरिएबल लेंगे, आई, ठीक है, एंड जे। आई यहाँ पर है, जे भी स्टार्टिंग में यहाँ पर होगा, ठीक है, और जे बढ़ता चला जाएगा हमेशा की तरह, और जैसे ही आई और जे के बीच की दूरी इस विंडो के साइज़ के बराबर हो गई, तो उस विंडो में हमें चेक करना है कि भाई पहला नेगेटिव नंबर कौन सा है। ऐसे ही होता था, फिर एक एक करके शिफ्ट करते चलेंगे, है ना। तो अभी देखो, हाँ, और एक चीज़ और कि आपको मतलब किससे, आपको तो नेगेटिव नंबर से मतलब है ना, तो आपको नेगेटिव नंबर कहीं तो रखना पड़ेगा स्टोर करके, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर क्या है कि अभी आई यहाँ पर है और जे यहाँ पर है, ठीक है, जे मूव करेगा, ठीक है। तो अरे ऑफ, ये अरे है मान लो, अरे ऑफ जे में जो नंबर है वो नेगेटिव है क्या? हाँ ठीक है, नेगेटिव है। नेगेटिव नंबर को यहाँ अभी स्टोर करके रखा है मैंने, आगे देखते हैं क्या होता है। चलो ठीक है, नेगेटिव है, इसको रख लिया। क्या आई और जे के बीच की दूरी विंडो साइज़ के बराबर है, यानी कि टू के बराबर है? नहीं, ठीक है, कोई बात नहीं। <clears throat> जे को आगे बढ़ा लिया, जे यहाँ पर आ गया।
ठीक है। क्या अरे जे में जो नंबर है वो नेगेटिव है? नहीं है, तो कुछ नहीं करेंगे, स्टोर नहीं करेंगे कोई नंबर, नेगेटिव नंबर को सिर्फ स्टोर करेंगे, ठीक है। अब एक और चीज़ चेक कर लेते हैं, क्या जे और आई के बीच की दूरी, जे और आई जो है वो विंडो साइज़ के बराबर है क्या? ये जो है सही बात है, विंडो साइज़ के बराबर है, विंडो साइज़ टू था ना, तो जे और आई के बीच में, जे और आई जो है मिलकर विंडो साइज़ बना रहे हैं टू के बराबर। कैसे निकालेंगे? J minus I plus one, J क्या है? वन है, आई क्या है? ज़ीरो है, plus one is equal to two, that is window size. तो जे और आई अभी विंडो साइज़ के बराबर हो चुके हैं, दोनों मिलकर विंडो साइज़ कवर कर रहे हैं, ठीक है। विंडो को यहाँ पर डिपिक्ट करने के लिए ऐसे मैं अलग से कलर कर देता हूँ। ये हमारा विंडो एक मिल गया हमें दो साइज़ का, यानी कि के साइज़ का। चलो ठीक है, अब विंडो मिल गया तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या थी कि मुझे इस विंडो में सबसे पहला नेगेटिव नंबर चाहिए, ठीक है। तो याद करो हमने नेगेटिव नंबर स्टोर करके रखा था यहाँ पर, यहाँ पर देख रहे हो। तो हमारा जो रिजल्ट है, रिजल्ट में हम क्या करेंगे, देखेंगे कि हमारे पास जो हमने जो स्टोर करके रखा है उसमें है क्या नेगेटिव नंबर्स, है एक नेगेटिव नंबर, तो यहाँ पर माइनस एट को डाल दिया। चलो ठीक है, माइनस एट डाल दिया। अब, अब देखो याद करो मैंने क्या बोला था कि दो साइज़ का विंडो है, तो दो साइज़ का विंडो साइज़ अभी बन भी चुका है, ठीक है। अब हम शिफ्ट करना स्टार्ट करेंगे, है ना। विंडो साइज़ में तो विंडो Sliding Window में ऐसे ही होता था, ठीक है। तो इसको शिफ्ट करेंगे तो देखो अब जब दो साइज़ का हो चुका है तो आई को भी तो बढ़ाना पड़ता था, आई को भी तो बढ़ाएँगे ना। तो देखो यहाँ ध्यान देना, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है कि आई को जब बढ़ाओगे ना, तो देख रहे हो आई को जब बढ़ाओगे तो आई यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, आई यहाँ पर आ गया, और जे भी, जे तो हर बार बढ़ ही रहा है तो जे आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो एक चीज़ ध्यान दो, अब जो मेरा दो साइज़ का विंडो है उसमें वो एट तो है नहीं, इसका मतलब उस एट को मुझे यहाँ से डिलीट करना पड़ेगा, है ना, क्योंकि मैं जैसे ही देखूँगा कि अच्छा जे और आई के बीच की दूरी दो हो चुकी है, that is two J minus I plus one था ना, two minus one plus one, तो टू हो गया। तो मैं पता क्या करूँगा, मैं गलती से माइनस एट को डाल दूँगा फिर से रिजल्ट में, जबकि वो रॉन्ग होगा। इसका मतलब ये हुआ कि आई को जैसे ही मैंने यहाँ मूव किया ना, तो मुझे चेक करना पड़ेगा कि क्या आई पे एक नेगेटिव नंबर था क्या। यस, आई पे एक नेगेटिव नंबर था, तो मुझे डिलीट करना पड़ेगा यहाँ पर से, देख रहे हो। तो यहाँ पर से मैंने डिलीट कर दिया ए माइनस एट को, ठीक है। चलो ठीक है, डिलीट कर दिया। अब, अब आते हैं आई और जे पे। आई और जे के बीच की दूरी दो हो चुकी है, ठीक है, दोनों ने अभी एक विंडो बना दिया दो साइज़ का। तो मैंने क्या बोला था, जब विंडो बन जाएगा तो तुरंत चेक करेंगे कि हमारे स्टोर में कोई भी नेगेटिव नंबर है, नहीं है, तो नेगेटिव नंबर नहीं है तो ज़ीरो डालेंगे अपने रिजल्ट में।
ठीक है। और हाँ, मैंने हर बार क्या बोला था, जैसे ही जब जे जहाँ पर होगा मैं उसको चेक करूँगा, जे जिस इंडेक्स पे होगा मैं उसको चेक करूँगा कि क्या वो नंबर नेगेटिव है। तो जे अभी थ्री पर आया है तो जे तो नेगेटिव है नहीं, मतलब थ्री तो नेगेटिव है नहीं, तो मैं अभी अपने लिस्ट में कुछ ऐड नहीं करूँगा, ठीक है। अब विंडो शिफ्ट करने की बारी है, तो विंडो शिफ्ट करते हैं। तो विंडो अगर शिफ्ट करेंगे तो आई यहाँ पर आ जाएगा और जे यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। और आई पहले यहाँ पर था ना, याद करो, तो क्या वो नेगेटिव नंबर था? नहीं था, तो इसीलिए हमारे लिस्ट में कुछ है, डिलीट करने की ज़रूरत भी नहीं है और कुछ है भी नहीं हमारे लिस्ट में, ठीक है। तो चलो ठीक है। अब जे जिस नंबर पर आया है वो नेगेटिव है क्या? हाँ वो नेगेटिव है, तो पहले तो उसको ऐड कर लेते हैं यहाँ पर माइनस सिक्स, और हमारा विंडो देखो बन चुका है दो साइज़ का फिर से, चलो बढ़िया, ओके। अब विंडो साइज़ बन गया है तो मैंने क्या बोला था, हम डायरेक्ट लिस्ट को चेक करेंगे, क्या लिस्ट में कोई नेगेटिव नंबर है? है, माइनस सिक्स है, तो माइनस सिक्स लिख देंगे, ठीक है। चलो बहुत अच्छा, माइनस सिक्स लिख दिया। अब विंडो शिफ्ट करने की बारी है, ठीक है। देखो यहाँ पर ध्यान देना, अभी एक चीज़ क्लियर होगा अच्छे से। तो मैं अभी, अभी आई को बढ़ाएँगे, है ना, तो आई को यहाँ से हटा के आई को यहाँ ले आए, ठीक है। तो आई पहले यहाँ पर था ना, तो क्या वो नंबर नेगेटिव है? नहीं, वो नंबर नेगेटिव नहीं है। इसका मतलब लिस्ट में वो नंबर रहा ही नहीं होगा, है ना, तो डिलीट नहीं करेंगे उसको, है ना। तो आई जो शिफ्ट हुआ, जब आई शिफ्ट हुआ, आई जिस नंबर में पहले था, ठीक है, वो नेगेटिव नहीं है, तो कुछ डिलीट करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि नेगेटिव नंबर ही हम पुश कर रहे थे अपने लिस्ट में, है ना। तो आई यहाँ पर आ गया, इसको हटाते हैं, इसको हटाते हैं, जे अब आगे बढ़ेगा, है ना, जे भी आगे बढ़ेगा। अब देखो ध्यान देना, जे आगे बढ़ा है तो जे जिस नंबर पे है वो नेगेटिव है क्या? नहीं है नेगेटिव, तो उस नंबर टेन को हम नहीं डालेंगे अपने क्यू में, ठीक है। अपने इस लिस्ट में, ये जो हमारी लिस्ट बन रही है यहाँ पर, इसको, इसमें वो नंबर नहीं डालेंगे। चलो ठीक है, क्या दो साइज़ का विंडो बन चुका है? यस बन चुका है, तो चलो बना दिया यहाँ पर। दो साइज़ का विंडो बनने के बाद हम हमेशा क्या चेक करते थे? अपने लिस्ट को चेक करते थे, ठीक है। अब ये कुछ भी हो सकता है, आप इसको ये मान के चल लो, क्यू मान के चल लो, ठीक है, क्यू या डी क्यू ले सकते हो, ताकि जिसमें डिलीशन आसानी से कर सको फ्रंट से, है ना। तो मैंने क्या बोला था, जब दो साइज़ का विंडो हो जाए तो अपने लिस्ट को चेक करेंगे, या तो क्यू को चेक करेंगे। फ्रंट में कौन सा एलिमेंट है? माइनस सिक्स है, ठीक है, तो माइनस सिक्स डाल दिया यहाँ पर, है ना, माइनस सिक्स डाल दिया।
अब हम विंडो को शिफ्ट करेंगे तो आई बढ़ेगा आगे, है ना, आई को बढ़ाएँगे आगे, बट I पहले यहाँ पर था, क्या वो नेगेटिव नंबर है? हाँ नेगेटिव नंबर है। तो देख रहे हो हमारे क्यू में सबसे पहला नंबर वही है, उसको डिलीट भी तो करना होगा, तो देखो डिलीट कर दिया हमने उसको, है ना। अब आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा होगा। एक और एग्जांपल करेंगे और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो आई को शिफ्ट कर दिया और जे भी आगे जाएगा, तो जे आ गया इस बार अपने अरे के बाहर यहाँ पर, तो हमारा लूप ऐसे ही ब्रेक हो गया, ठीक है। मतलब अब हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, यही है हमारा रिजल्ट, ठीक है। Minus eight zero minus six minus six, यही था ना, देख रहे हो, ठीक है। अब एक काम करते हैं, एक और एग्जाम्पल लेते हैं, बिल्कुल इसी तरह रन करेंगे उसको ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। देखो ये एग्जाम्पल मैंने लिया है जिसमें ये अरे है और हमारा विंडो साइज़ थ्री है, ठीक है, हमारा विंडो साइज़ थ्री है। अब हम यहाँ पर अपना क्यू डिफाइन कर लेते हैं जिसमें हम नेगेटिव नंबर्स को ही सिर्फ डालते चलेंगे, ठीक है। तो चलो हमारा आई यहाँ पर था, जे यहाँ पर था, ठीक है। तो जे जिस एलिमेंट पे है वो एलिमेंट नेगेटिव है क्या? नहीं है, तो हम अपने क्यू में कुछ नहीं डालेंगे, ठीक है। चलो जे को आगे बढ़ा देते हैं, और अभी जे और आई के बीच की दूरी भी, जे और आई भी मिलके विंडो साइज़ थ्री नहीं बना रहे विंडो साइज़ के बराबर, ठीक है। तो जे आगे बढ़ जाएगा, चलो ठीक है। जे अभी जिस नंबर पर आया है क्या वो नेगेटिव है? नहीं है, तो अपने लिस्ट में क्यू में हम कुछ नहीं ऐड करेंगे, ठीक है। अब देखते हैं कि क्या जे और आई दोनों मिलके विंडो साइज़ थ्री बना रहे हैं? नहीं बना रहे हैं, अभी तो साइज़ दो ही है, ठीक है। ओके, अब जे आगे बढ़ा। पहले तो ये चेक कर लेते हैं कि जे जिस एलिमेंट पे खड़ा है क्या वो नेगेटिव है? यस, वो नेगेटिव है, तो उसको मैंने चुपचाप अपने क्यू में डाल लिया, माइनस टू को यहाँ डाल लिया, ठीक है। अब ये देखते हैं कि क्या जे और आई मिलके विंडो साइज़ बना रहे हैं तीन के बराबर? यस बना रहे हैं, है ना। J minus I plus one करोगे तो विंडो साइज़ निकल जाएगा, two minus zero plus one three हो गया, ठीक है। तो ये हमें एक अपना विंडो मिल गया तीन साइज़ का, ठीक है। ओके, अब विंडो साइज़ जब मिलता था तो या तो क्या करते थे, सबसे पहले क्यू में देखते थे कि क्या हमारे पास एलिमेंट है क्या नेगेटिव एलिमेंट फ्रंट पे। यस है नेगेटिव एलिमेंट, तो वही आंसर होगा मेरे पहले विंडो का। और सही बात भी है, देखो इस विंडो में सबसे पहला नेगेटिव एलिमेंट माइनस टू ही है, तो माइनस टू हमने डाल दिया। चलो सही है, एक आंसर निकल गया। अब इसको शिफ्ट करना है, है ना, इस विंडो को शिफ्ट करना है, तो शिफ्ट करेंगे तो आई को बढ़ाएँगे ना पहले, तो आई को जब बढ़ाएंगे तो पहले तो ये देख लेते हैं कि भाई आई जिस नंबर पे है अभी, क्या वो नेगेटिव नंबर है? नहीं, वो नेगेटिव नंबर नहीं है, तो क्यू से हम डिलीट ही नहीं करेंगे। क्यू पे क्योंकि माइनस टू है ना, और आई तो एट पर है, ठीक है, इसीलिए कुछ डिलीट नहीं होगा, और बस आई चुपचाप आगे बढ़ जाएगा, ठीक है। आई यहाँ पर आगे बढ़ गया, ठीक है, और अब जे की, जे भी आगे बढ़ेगा, चलो ठीक है, जे भी आगे बढ़ गया। अब जे जहाँ पर आया है क्या वो नेगेटिव नंबर है? नहीं, वो नेगेटिव नंबर नहीं है, तो हम अपने क्यू में ऐड नहीं करेंगे। बट यस, जे और आई ने अभी विंडो साइज़ थ्री बना रही, बना लिया है, ध्यान दो, देखो है ना, विंडो साइज़ थ्री है। चलो ठीक है, विंडो साइज़ थ्री होने पे हम क्या चेक करते थे कि हमारे लिस्ट में, हमारे क्यू में क्या नेगेटिव एलिमेंट है कोई फ्रंट पे? यस है, माइनस टू, तो माइनस टू आ गया हमारे आंसर में। देख रहे हो, अब आपको समझ में आ रहा होगा अच्छे से कि आई को जब शिफ्ट कर रहे हैं तो कभी डिलीट कर रहे थे क्यू से अपने नंबर को, कभी नहीं कर रहे थे, तो वो आपको समझ में आ गया। वही मेन पार्ट है इस क्वेश्चन का, ठीक है। अभी फिर से वही चीज़ बताऊंगा। देखो ये एक साइज विंडो, इसका, इस विंडो का काम हो गया, अब शिफ्ट करना है, ठीक है। तो शिफ्ट करेंगे तो पहले शिफ्ट करने से पहले देखते हैं आई जिस एलिमेंट पे खड़ा है क्या वो नेगेटिव है। अगर वो नेगेटिव नहीं है मतलब हमने उसको क्यू में डाला ही नहीं होगा, तो डिलीट कुछ करना ही नहीं है क्यू से, ठीक है। तो चुपचाप आई को आगे बढ़ा दो, आई को आगे बढ़ा दिया, ठीक है। अब जे भी आगे बढ़ेगा, ठीक है। जे को जब आगे बढ़ाया तो देखा अरे जे जिस नंबर पर आया है वो नेगेटिव है, तो उसको भी भाई यहाँ पर ऐड कर दो, ठीक है। अपने क्यू में हमने ऐड कर दिया उसको भी, ठीक है, ओके। अब जे और आई दोनों मिलके विंडो साइज़ बना रहे हैं क्या, तीन का, तीन साइज़ का, यस बना रहे हैं, देखो तीन साइज़ का विंडो बना दिया इन्होंने, ओके। तीन साइज़ का विंडो बन चुका है। अब तीन साइज़ के विंडो बनने पे सबसे पहले क्या चेक करते थे कि क्या हमारे क्यू में नेगेटिव एलिमेंट है? है। सबसे फ्रंट में कौन सा है? माइनस टू है, वही हमारा आंसर होगा माइनस टू। और सही बात भी है, देखो इस विंडो में सबसे पहला नेगेटिव एलिमेंट माइनस टू ही है। अब देख रहे हो खूबसूरती इस क्यू का, इस क्यू का कितना यूज़ है, आपको एकदम करेक्ट आंसर मिल रहा है, माइनस टू आपने देख लिया। अब देखो और इंटरेस्टिंग होगा, अब और अच्छे से क्लियर होगा। ये अपने इस विंडो का काम तमाम कर दिया, अब आपको शिफ्ट करना है, ठीक है। शिफ्ट करना तो आई को शिफ्ट करेंगे, लेकिन आई को शिफ्ट करने से पहले मैंने क्या बोला था, चेक करेंगे कि आई जिस नंबर पर खड़ा है वो नेगेटिव है क्या? यस वो नेगेटिव है, तो क्यू में पक्का वो होगा फ्रंट पे, तो उसको डिलीट कर दो। देखो हमने यहाँ पर से माइनस टू को डिलीट कर दिया, ठीक है, तो इसको हटा ही देते हैं। तो ये क्यू है ना, तो फ्रंट से हट गया वो, ठीक है, फ्रंट से वो क्यू के फ्रंट से हट गया। अभी फ्रंट में माइनस थ्री आ चुका है, ठीक है।
कूल। अब आगे बढ़ते हैं। अब हाँ, अब जब डिलीट कर दिया आई वाले नंबर एलिमेंट को, तो आई को आगे शिफ्ट कर दिया और जे भी अब आगे शिफ्ट होगा, ठीक है। जे अब शिफ्ट जब हुआ जे, तो जे जिस नंबर पर शिफ्ट हुआ है क्या वो नेगेटिव है? नहीं है, तो अपने क्यू में उसको ऐड नहीं करेंगे। बट येस, जे और आई ने मिलके अभी विंडो साइज़ फिर से बना दिया है, तीन साइज़ का बन गया विंडो साइज़। तो जैसे ही विंडो साइज़ बनता था हम क्या चेक करते थे कि हमारे क्यू के फ्रंट में कोई एलिमेंट है, येस है, नेगेटिव है, माइनस थ्री है। देख रहे हो, देख रहे हो कितना कितना ब्यूटीफुल है ये सोल्यूशन। आपके क्यू में माइनस थ्री है फ्रंट पे और सही में इस विंडो का पहला एलिमेंट भी माइनस थ्री है, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस थ्री आ गया हमारे रिजल्ट में, फ्रंट में था क्यू के, ठीक है। चलो ठीक है, अब हमें शिफ्ट करना है, ठीक है। फिर से देखो वही चीज़, शिफ्ट करना है तो आई को शिफ्ट करेंगे पहले राइट साइड। तो आई को शिफ्ट करने से पहले देखेंगे आई जिस एलिमेंट पर है क्या वो नेगेटिव है? नहीं, वो नेगेटिव नहीं है, तो क्यू से डिलीट नहीं करेंगे किसी नंबर को, ठीक है। बस आई, लेकिन हाँ आई शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। आई यहाँ शिफ्ट हो गया और जे को भी आगे बढ़ाने की बारी आ चुकी है। तो जे अब आगे यहाँ पर आया, जे जिस नंबर पर खड़ा है क्या वो नेगेटिव है? नहीं है, तो उसको क्यू में ऐड नहीं करेंगे। ये हमारा क्यू है, ऐड नहीं करेंगे। चलो ठीक है, नहीं किया, लेकिन जे और आई मिलके दोनों ने अभी एक विंडो साइज़ थ्री का बना दिया है, है ना, एक विंडो बना दिया साइज़ थ्री का। चलो ठीक है, जैसे ही विंडो साइज़ बनता था हम क्या चेक करते थे, क्यू में क्या फ्रंट में हमारे कोई नेगेटिव एलिमेंट है? येस है, माइनस थ्री है, तो वही हमारा आंसर होगा। और सही बात भी है, देखो इस विंडो में सबसे पहला नेगेटिव एलिमेंट माइनस थ्री ही है। देखो यार, मैं बहुत फैसिनेटिंग सा सोल्यूशन है, बहुत इंटरेस्टिंग है ये सोल्यूशन। देखो कितने अच्छे से ये क्यू हमारी हेल्प कर रहा है, है ना। अब देखो फिर से एक इंटरेस्टिंग पार्ट आएगा। हाँ, अब शिफ्ट करना है, इस विंडो का काम हो गया तो शिफ्ट कर रहे हैं, फिर से आई को शिफ्ट करेंगे, लेकिन आई को शिफ्ट करने से पहले चेक करेंगे कि आई जिस एलिमेंट पे खड़ा है क्या वो नेगेटिव है? येस, वो नेगेटिव है, मतलब वो पक्का क्यू में होगा, तो उसको डिलीट कर देंगे। क्यों डिलीट कर रहे हैं भाई हर बार? क्योंकि हम विंडो शिफ्ट कर रहे हैं, है ना, विंडो शिफ्ट कर रहे हैं। तो इस माइनस थ्री को भी डिलीट कर दिया, तो क्यू अभी हमारा खाली हो गया। अब जे को भी शिफ्ट करेंगे, जे आ गया यहाँ पर, ठीक है। अब देखो यहाँ पर, हाँ, अब जे जिस एलिमेंट पर आया है क्या वो नेगेटिव है? येस, तो उसको पहले तो ऐड कर दो, फिर चेक करो कि जे और आई ने विंडो बना दिया है तीन साइज़ का। येस बना दिया है, बहुत अच्छी बात है, बन गया तीन साइज़ का विंडो। अब विंडो बन गया तो चेक करते थे कि भाई हमारे क्यू में कोई नेगेटिव एलिमेंट प्रेजेंट है? येस प्रेजेंट है, तो वही मेरा आंसर होगा, ठीक है, ओके। अब जब विंडो का काम हो गया तो शिफ्ट करते थे, ठीक है, शिफ्ट करते थे तो आई को शिफ्ट कर दिया, आई को शिफ्ट करने से पहले देखते थे आई जिस नंबर पे है क्या वो नेगेटिव है, नेगेटिव नहीं है तो डिलीट नहीं करेंगे कुछ क्यू से। नेगेटिव नहीं है तो क्यू में होगा भी ना, नहीं ना, क्योंकि क्यू में हम सिर्फ नेगेटिव नंबर ही ऐड कर रहे थे, ठीक है। आई यहाँ शिफ्ट हो गया और जे शिफ्ट किया तो जे बाहर ही निकल गया, तो भाई हमारा काम तमाम हो गया, यही हमारा आंसर है, देख रहे हो। तो यही था ब्यूटी हम क्यू यूज़ करने का, है ना। क्यू हमने यूज़ किया, उसकी यही ब्यूटी है। आप डी क्यू भी यूज़ कर सकते हो, कोई भी ऐसा डेटा स्ट्रक्चर यूज़ कर लो जिसमें पुश कर सको पीछे से और फ्रंट से पॉप कर सको, तो क्यू में भी कर सकते हो, डी क्यू में भी कर सकते हो, ठीक है। तो बिल्कुल जैसे समझाया है बिल्कुल वैसे ही कोड भी करेंगे, ठीक है। और कोड करते वक्त बिल्कुल स्टोरी वैसे सुनाएंगे भी जैसे अभी यहाँ पर सुना रहे थे, ठीक है, ताकि और अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए कोड करते हैं इसका। तो क्वेश्चन देख लेते हैं, बिल्कुल वही क्वेश्चन है जो बताया था कि आपको एक अरे दिया रहेगा एन साइज़ का और एक के वैल्यू दी रहेगी जो कि विंडो का साइज़ है। You have to find the first negative number for each and every window, contiguous होना चाहिए, ठीक है, सब अरे ऑफ साइज़ के, ठीक है। ये सब टर्म्स जो होते हैं ना, कंटीगुअस सब अरे, विंडो, इसी से पता चल जाता है कि भाई Sliding Window का ही कंसेप्ट लगेगा। Sliding Window में आई और जे वाला काम करोगे, ठीक है। और अभी आपने एक नई चीज़ सीखी है डी क्यू या तो क्यू डेटा स्ट्रक्चर को यूज़ करके भी आप Sliding Window और अच्छे से कर सकते हो, है ना, Sliding Window को इम्प्रूव कर सकते हो, ठीक है। तो चलते हैं सोल्यूशन की तरफ। ओके, इसमें क्या है कि लॉन्ग लॉन्ग दे रखा है, तो बार बार लॉन्ग लॉन्ग लिखना ना पड़े, उसको मैं डिफाइन कर लेता हूँ एल एल नाम से, ठीक है। रिजल्ट इसको चाहिए लॉन्ग लॉन्ग में, ठीक है, तो रिजल्ट मान के चल लेते हैं, ऐसा है। ओके, <clears throat> मैंने क्या बोला था, दो वेरिएबल लेके चलेंगे, I is equal to zero and J is equal to zero, ठीक है। और हमेशा जे आगे बढ़ता चलता है, J is less than N, ठीक है। <clears throat> ओके, अब देखते हैं मैंने क्या बोला था कि अभी जे, हाँ, और हमने सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ली ही नहीं, डी क्यू, है ना, D Q of L L, deque नाम रख लेते हैं इसका, ठीक है, डी क्यू डिफाइन कर लिया। हाँ, सबसे पहला स्टेप क्या होता था कि जे जिस एलिमेंट पर है क्या वो नेगेटिव है, if A of J it is less than zero, is it less than zero, अगर लेस देन ज़ीरो है तो deque dot push back A of J, ठीक है। अगर डेक में जो एलिमेंट है वो नेगेटिव है, हाँ तो डाल दिया, चलो ठीक है, डाल तो दिया। अब उसके बाद क्या चेक करते थे, क्या J minus I plus one is equal to equal to K है, मतलब जे और आई मिलके क्या बना रहे हैं कि एक विंडो के साइज का, अगर बना रहे हैं तो, अगर बना रहे हैं तो क्या चेक करते थे, कि क्या हमारे डी क्यू में कोई एलिमेंट है नेगेटिव एलिमेंट फ्रंट पे, अगर है तो उसको डाल देंगे अपने रिजल्ट में, यानी कि if D Q dot empty नहीं है, मतलब if not D Q dot empty, अगर नहीं है एम्प्टी तो मतलब इसमें नेगेटिव एलिमेंट होंगे पक्का, है ना, क्योंकि हम हमेशा नेगेटिव एलिमेंट ही डाल रहे हैं। तो डी क्यू में अगर एम्प्टी नहीं है तो रिजल्ट में dot push underscore back D Q dot front, front में जो नेगेटिव नंबर है वो डाल दिया। और अगर ऐसा नहीं है तो ये याद करो क्या कर रहे थे, ज़ीरो डाल रहे थे, यानी कि उस विंडो, अब एक विंडो बन चुका है ना, इस विंडो में कोई भी नेगेटिव नंबर नहीं है तो ज़ीरो डाल दिया, ठीक है। ये तो कर दिया हमने। अब हमारी बारी आती थी, इसमें क्या था, विंडो, विंडो चेक किया एंड नेगेटिव नंबर फिल करा, ठीक है, इफ़ अवेलेबल, तो, तो ये स्टेप कर लिया हमने। इसके बाद याद करो क्या करते थे कि अब विंडो शिफ्ट करने की बारी आ रही है, विंडो शिफ्ट करनी है अब, ठीक है। तो विंडो शिफ्ट करने पे पहले क्या चेक करते थे, आई, आई प्लस प्लस करेंगे ना, लेकिन आई प्लस प्लस करने से पहले क्या करते थे, चेक करते थे कि क्या आई पे जो नंबर है क्या वो लेस देन ज़ीरो है क्या। अगर लेस देन ज़ीरो है मतलब डी क्यू में के फ्रंट में वो नंबर होगा, तो deque dot pop underscore front है ना, ठीक है, इससे डिलीट हो जाएगा डेक के फ्रंट में जो भी नंबर है, ठीक है। हाँ, और डेक पे अब पॉप तभी कर पाओगे जब वो नॉन एम्प्टी हो, वो भी हो सकता है कि कोई केस में कि वो नॉन एम्प्टी हो, ठीक है। तो ये भी डाल दो यहाँ पर कि इफ़ डेक एम्प्टी ना हो तभी तो कुछ प्रॉप कर पाओगे ना। चलो ठीक है, ये भी कर दिया। इसके बाद हम आई प्लस प्लस कर देते थे, याद है, आई प्लस प्लस कर दिया। अब हमारा विंडो शिफ्ट हो गया, ठीक है। और हर बार जे तो बढ़ ही रहा था तो जे प्लस प्लस लास्ट में करेंगे ही, ठीक है। अब हम इसको रिटर्न कर देते हैं लास्ट में अपने रिजल्ट को। कंपाइल करके देखते हैं। हाँ, टेस्ट केस तो पास हो गया। सबमिट करके देखते हैं सारे test cases पास होते हैं कि नहीं। हम्म, हो जा भाई। Great, we have solved this question, we have passed all the test cases and I hope आपको समझ में आया होगा। आपको कोई भी डाउट होता है आप कमेंट सेक्शन में रेज करो, I try to help you out, ठीक है। आपको ये सेम कोड मेरे GitHub अकाउंट में भी मिल जाएगा, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन आता है आप कमेंट सेक्शन में रेज करो, I try to help you out, ठीक है। See you guys in the next video, thank you.